हेलो और विल्कम फ्रेंज और आप सभी एक बार फिर्शे स्वागत एक चैनल पर और फ्रेंज यहां पर हम सभी को एंड्रोइट 10 को लेगर कितना जाधा एक साइटमेंट दीना और एंड्रोइट 10 अगर लेट हो रहा था कुछ टाइम तो मतलब कितना घुसा आ रहा था हम कुछ हुआ है आप अगर जानोगे तो फिर आप भी हैरान हो जाओगे बिकोज यहां पर समसिंग का जो गलेक्सी एस सेवेंटी यहां पर भी सेंब वही प्रॉब्लम आई है जो कि समसिंग के एफिफ्टी मारी थी अब वह प्रॉब्लम क्या है सबसे पहले मैं आपको सब्सक्राइबर्स हैं इस अपडेट को स्टॉल करा एस सेवेंटी के एंड वह मुझे रिपोर्ट कर रहे हैं कि हमारा अपडेट इस्टॉल नहीं हुआ है और उनके डिवाइस में प्रॉब्लम क्या है यह वह मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम डिवाइस में अपडेट जहां पर की काफी सारे युजर्स के साथ में यह प्रॉब्लम हो रही थी इस्टॉल हो रहा था बट ऑपन नहीं हो पार तो आपकर डिवाइस बूट और नहीं हो रहा था कुछ लोगों का दो गंटे तीन गंटे चार गंटे में ऑटोमेटिकल बूट ऑन हो गया कुछ रहरोई 10 1u2 का अपडेट ओलाउट करा था महाँ पर PCB के कुछ इंपोर्टेंट गोड्स को महाँ पर इंकलूड नहीं करा था वह मिस्स थे जिसके वज़य से तो पूरी फाइल थी वह फ्लेश हो रही थी बट एक्च्वली में वह फ्लेश जो फाइल थी वह अपडेट की आपका डिवाइस जो है ब्रिक हो गया है इसकंदो कोई सॉफ्टेर नहीं है जिसके वह इस अपका डिवाइस बूट और नहीं हो पा रहा है कुछ लोगों का जो है वह एकसेप्ट कर लेता है और वह बूट ओन हो जाता है लाइक मी राइक काफी अधर यूजर से जिनका व इतना A50 के यूजर नहीं थे मेरे पास मतलब A50 के यूजर नहीं कर रहा था जितना A70 के यूजर रिपोर्ट कर रहे हैं तो यह काफी मेजर प्रॉबलम है और इस प्रॉबलम को सैमसिंग को जो सॉल्व करना चाहिए और सबसे मतलब गंदी बात यह है कि जब इन्हें पता ह जब चेक आउट करा था जैसे ही उन्होंने उनको इस बार में पता चला तो उन्होंने उसी वक्त एक्शन लिया था और उसी वक्त उस अपडेट को जो है सस्पेंड कर जाता बट जो सैमसिंग का A70 है उसका जो आपडेट वह भी रोल आउट है अगर आपने अपडेट नह अपडेट स्टॉल ना करें अगर A70 में स्पैशली जो आया हुआ है अपडेट I know मेरी वीडियो काफ़ दा मिस हो गई है बट मैं इस चीज़ को पर काफ़ दा फाइंड आउट कर रहा था और फाइनली मुझे यहां पर एक आर्टिकल मिला जहां पर कि इसी के बारे में लि कि अगर लेएगा है अगर आप अपने डिवाइस का इस टॉल कर तो आप गड़ है अगर अपने दिवाइस को अपने प्रामर्य एंट्शायत है तो फिर आ लगपक पांच-छह दिन के लिया पुज नहीं कर पाइंगा वो आफ है लोग डावन के वजय से और यहां पर सिरि या लैपटॉप की जुरूद पड़ेगी इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए इंटरनेट कनेक्शन इतना जरूरी नहीं है बट और इंट सैंसंग ड्राइवर एंड फ्लेश फाइल बहुना बहुत जरूरी है एंड सबसे इंपोर्टेंट लैपटॉप या डेक्स्टॉप उ हाडवेर डेट नहीं होता है बट जो हाडवेर के PCP कोड्स थे वह मिसिंग थे इसी वज़ए फ्लेश फाइल चड़ नहीं पाए थी और वह ब्रिक हो गया बट आपका डिवाइस डेट नहीं हुआ है आप जैसे ही लोग डाउन अटेगा आप सब्सक्र इंटर जाएंगे वहां पर अपने डिवाइस को देंगे ओपका डिवाइस को नौर्मली इस रणडेंगे और ठीक करके देंगे और कर अपकर डिवाइस ब्सक्र आप favorites होगिया है तो भी कोई दिक्कत की बात और नहीं है आप अपने किसी बीधास के शॉफटेरो जो इंस्टॉल करते हैं गे के पाल जाएंगे 100-500 रुपे लेंगे maximum इससा जादा नहीं लेते हैं फ्लेश करने के वह आपका डिवाइस को automatically firmware चड़ा देंगे फ्लेश कर देंगे आपका जो डिवाइस है वो नॉर्मली बूटन हो जाएगा and maybe samsung इसको जल सील fix कर दे and इसका जो stable update है वो roll out कर दे well जब तर लग के लिए हम सिर्फ और सिर्फ एट कर सकते हूं उसके लावा कुछ नहीं और यही ता अचके इस वीडियो में I hope आपको यह वीडियो काफी जाथ informative लागिए अगर अच्छी लगती है information अच्छी लेगी है मतलब मैंने काफी information दी आपको इस वीडियो में वो अच्छी लेगी है तो यार like कर देना इस वीडियो को share कर देना चैनल पर लेना तो subscribe को लेना notification bell को turn on को लेना मैं मिलता हूं आ झाल की लगन्ट है दो कर दिए लेना कर सक्किटा एंदाती है